नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इसके पहले हम बता चुके हैं आपको कि 30 नवंबर को रिजल्ट आने, जैसा कि आयोग ने पहले ही कहा था कि 30 नवंबर को रिजल्ट देंगे, संशोधित answer key देंगे, सॉरी संशोधित answer key 30 नवंबर को आने वाला था और 3 दिसंबर को रिजल्ट देने की बात आयोग ने की थी। लेकिन आयोग ने फिर अपना जो निर्णय था उसको बदल दिया है और निर्णय बदलने का कारण यह है कि 10 दिसंबर को बीटीसी का रिजल्ट आ रहा है, इसलिए अब आयोग ने निर्णय लिया है कि 3 दिसंबर को आयोग रिजल्ट देगा और 3 दिसंबर को संशोधित answer key देगा, जो संशोधन होना था answer key में वो देगा और 15 दिसंबर को रिजल्ट आएगा। दोस्तों, जैसा कि आप लोग खुद स्वयं जानते हैं कि जो हमारा answer key आया था उसमें 8 से 10 प्रश्न विवादित थे, कुछ लोग 22-23 प्रश्न भी बोल रहे हैं विवादित थे, लेकिन 8 से 10 ही प्रश्न विवादित थे और बाकी जो मैथ में या फिर अदर सब्जेक्ट में कुछ अच्छे थे, थोड़ा बहुत पर्यावरण में या बाल विकास में उसमें कुछ आंसर विवादित थे, तो वो, वो देख लिया गया है। तो अब 8 से 10 प्रश्न जो भी विवादित थे उसका संशोधन करके 3 दिसंबर को संशोधित answer key आएगी और 15 दिसंबर को रिजल्ट आएगा। तो अगर 15 दिसंबर को रिजल्ट आ जाता है तो आपके पास समय बिल्कुल भी नहीं है। 6 जनवरी को शिक्षक पात्रता, शिक्षक भर्ती परीक्षा जो है, शिक्षक प्रति भर्ती परीक्षा जो है छः, छः जनवरी को, वो गवर्नमेंट पूरे लेने के मूड में है। इसलिए आप लोग, आप लोगों के पास समय नहीं है, बिल्कुल समय न गंवाते हुए तैयारी में लग जाइए। 6 जनवरी को आपकी शिक्षक भर्ती परीक्षा होगी ही होगी, क्योंकि 15 दिसंबर को रिजल्ट दे रहा है। इसलिए समय न गंवाते हुए आप शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी में लग जाएं। अभी हम आपको आयोग की वेबसाइट पर ही ले चलते हैं, दिखाते हैं आपको। दोस्तों ये देखिए, आयोग की वेबसाइट पर ही हैं हम। ये यूपी टेट की 2018 की तिथियों में बदलाव किया गया है, जैसा कि हम पहले अपने पहले वीडियो में हम बताए थे और आयोग के ही अनुसार कि 30 नवंबर को answer key आएगी, संशोधित answer key, और 3 दिसंबर को रिजल्ट देने की बात आयोग ने की थी। लेकिन अब अपनी तिथियों में बदलाव करते हुए आयोग ने तीस नौ, तीस नवंबर को नहीं बल्कि 3 दिसंबर को रिजल्ट देगा, 3 दिसंबर को answer key देगा, मैं रिजल्ट कह रहा हूँ, 3 दिसंबर को answer key देगा और 15 दिसंबर को रिजल्ट देने की बात आयोग ने की है, क्योंकि 10 दिसंबर को बीटीसी का बीटीसी का रिजल्ट आ रहा है। हो सकता है बीटीसी वालों को दिक्कत है, इसीलिए ये 15 दिसंबर को रिजल्ट देने की बात कर दी गई है और 3 दिसंबर को संशोधित answer key आ जाएगी। तो अब दोस्तों टाइम बिल्कुल नहीं भी नहीं है आप लोगों के पास, आप पूरी तरह से शिक्षक भर्ती परीक्षा में लग जाइए और अगर छः जनवरी को शिक्षक भर्ती परीक्षा भी होने वाली है। शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए आपकी जानकारी के लिए बता दें, हम शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए हम करंट अफेयर आपको उपलब्ध कराएँगे। शिक्षक भर्ती परीक्षा में कुल तीस नंबर का, कुल तीस प्रश्न तीस प्रश्न आपके शिक्षक भर्ती परीक्षा में करंट अफेयर के होंगे। इसलिए आपको पूरी तरह से करंट पर फोकस कर लेना है, पूरी तरह से फोकस कर लेना है करंट पर, और करंट के तीस प्रश्न आपको अच्छी तरह से सफलता दिलाने में आपकी मदद करेंगे। मैं करंट करंट को पूरे पूरे 2018 का करंट मैं आपको दूँगा, जनवरी 2018 से लेकर दिसंबर 2018 तक पूरा बहुविकल्पी टेस्ट के माध्यम से आपको ये पूरा मटेरियल दे दिया जाएगा। हम मान कर चलते हैं कि अगर शिक्षक भर्ती परीक्षा में 30 नंबर 30 प्रश्न अगर आपके आ रहे हैं करंट के, तो मान के चलिए अगर आप हमारे द्वारा द्वारा दिए गए वीडियो को फॉलो करते हैं, पूरा टेस्ट जो हम आपको उपलब्ध कराएँगे पूरे 2018 का, हज़ार बारह सौ के करीब टेस्ट, हज़ार बारह सौ के करीब पूरे प्रश्न रहेंगे। अगर आप पूरा फॉलो करते हैं पूरा करंट अफेयर का टेस्ट, तो मान कर चलिए कि 30 प्रश्नों में सत्ताईस अट्ठाईस आप करके ही आएँगे। पूरी तरह से सारगर्भित प्रश्न रहेगा और पूरी तरह से अगर न समझ में आए, मैं खुद व्याख्या के साथ मैं आप लोग को बताता हूँ, समझाता हूँ। अगर न समझ में आए तो एक दो बार आप वीडियो देख लिया करिए, दो बार तीन बार रिवीजन कर लिया करिए, उसको नोट डाउन कर लिया करिए, चाहे एक दो बार आप देखेंगे तो भूलेगा नहीं। तो पूरी तरह से मैं करंट पर आपको शिक्षक भर्ती परीक्षा में ज़्यादा नहीं, लेकिन करंट पर मैं पूरा फोकस करा दूँगा। पूरे तीस नंबर की जो सहायता होगी, पूरे तीस नंबर का जो पूरा तीस नंबर का जो सिलेबस होगा मैं कवर करूँगा आपका तीस प्रश्नों का करंट का। तो इस तरह से आपको जानकारी मिल गई है। तो अब टाइम नहीं है, आप शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी में लग जाएं, क्योंकि ये तीस नवंबर तीस नवंबर को जो रिजल्ट आने वाला था, अब तीस, तीन, तीन दिसंबर को answer key होगी, जारी होगी और पंद्रह दिसंबर को रिजल्ट आ जाएगा आपका। तो पंद्रह दिसंबर रिजल्ट अभी से आप स्वयं जानते हैं कि आठ से दस प्रश्न विवादित हैं, तो आप तो जो पास होने वाले हैं वो स्वयं जानते हैं कि वह पास हो जाएंगे कि नहीं। तो अगर आप लोगों के अट्ठासी नवासी के करीब आ रहे हैं, सत्तासी अट्ठासी, हो सकता है सात आठ नंबर बढ़े, तो जिनके भी पचासी से ऊपर हो रहे हैं जनरल में, वो पूरी तरह से समय न गंवाते हुए तैयारी में लग जाएं। और ओबीसी या एस सी एस टी में अगर आपके अठहत्तर उन्यासी करीब हो रहे हैं तो मान कर चलिए कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो मतलब सिलेक्शन नहीं हो जाएगा, मतलब आपकी यूपी टेट निकल जाएगी, क्योंकि आठ से दस मान के चलिए पाँच से सात आठ प्रश्न, पाँच सात आठ नंबर बढ़ सकते हैं किसी के। तो इस तरह से आप लोगों ने देख लिया है, आप तैयारी में लग जाइएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ताकि बहुत से लोग यह जानकारी प्राप्त कर सकें और अपनी तैयारी को मजबूती प्रदान कर सकें, और शेयर कर दीजिएगा इसे। धन्यवाद।